दोस्तों, आप इस नुस्खे की मदद से आप अपने शरीर को एक ताकतवर हट्ठा कट्ठा वज्र जैसा बना सकते हैं, क्योंकि यह नुस्खा इतना पावरफुल है कि इसके बारे में जानकर आप भी दंग रह जाओगे। दोस्तों, कौन नहीं चाहता है कि मेरा शरीर स्ट्रांग रहे, लेकिन कुछ गलतियों के कारण शरीर में कमजोरी जैसी समस्या आ जाती है, जिसके चलते शरीर बेजान सा हो जाता है और कोई काम करते हैं तो थकान महसूस होने लगती है, हाथ पैरों में झनझनाहट होने लगती है, चलने फिरने का मन नहीं करता है, कहीं इधर उधर घूमते हैं तो थक कर बैठ जाते हैं। इसके अलावा आपका शरीर पहले से दुबला पतला है और आप कितना भी खाना खाते हैं तभी भी आपके शरीर में कोई बदलाव देखने को नहीं मिलता है और आप बहुत सी दवाओं का प्रयोग करके थक चुके हैं, तो आप बिल्कुल घबराइए नहीं, क्योंकि मैं जो नुस्खा बताने वाला हूं वो आप घर बैठे बना सकते हैं। आपको कहीं जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और सारी सामग्रियां आपके घर में बिल्कुल आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों, दुबले पतले शरीर की वजह से बहुत सी जगह हम सभी नहीं जा पाते हैं और बहुत सी पार्टी अटेंड भी नहीं कर पाते हैं, क्योंकि वहां जाने के बाद यानी लोगों के बीच बैठने के बाद खुद ही शर्मिंदा होना पड़ता है और बहुत से लोग देखकर मजाक भी उड़ा देते हैं। लेकिन दोस्तों, आप बिल्कुल विश्वास रखिए, जो मैं यह नुस्खा बताने जा रहा हूं इसका असर मात्र आपको हफ्ते दिनों के अंदर दिखाई देने लगेगा। बस आप इस नुस्खे को एक बार आजमा कर देखिए, क्योंकि यह इतना ज़बरदस्त नुस्खा है कि कोई भी दुबला पतला व्यक्ति, कमज़ोर व्यक्ति इस नुस्खे का इस्तेमाल करने के बाद बिल्कुल पहलवान के जैसे दिखाई देने लगेगा। तो चलिए जानते हैं इस नुस्खे को कैसे बनाना है और आपको किन किन सामग्रियों की ज़रूरत पड़ेगी। बट वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखते रहिए और वीडियो पसंद आए तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, क्योंकि मैं डेली हेल्थ से जुड़ी जानकारियां लेकर आते रहता हूं। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले आपको जो चीज़ लेनी होगी वो है एक कप doodh. यह आपके घरों में आसानी से मिल जाएगा, क्योंकि हम सभी गाय, भैंस, बकरी अवश्य ही पालते हैं। और आपको पता भी होगा कि doodh में काफ़ी मात्रा में protein, calcium, riboflavin, vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K सहित फास्फोरस, मैग्नीशियम, आयोडीन, खनिज, वसा व ऊर्जा मिलता है, जो हमारे शरीर के लिए काफ़ी आवश्यक पोषक तत्व है। अब जो चीज़ आपको इस doodh में ऐड करनी है वो है Mahua. दोस्तों, Mahua के बारे में तो आप ज़रूर ही सुना होगा, क्योंकि पहले के ज़माने के लोग इसी Mahua का इस्तेमाल करके सौ वर्षों से ऊपर जीते थे और स्ट्रांग यानी मजबूत भी रहते थे। और आपको मालूम भी होगा कि Mahua हमारे लिए कितना फ़ायदेमंद औषधि के रूप में काम करता है, क्योंकि इसमें सबसे अधिक मात्रा में carbohydrate, fat, protein, calcium, phosphorus, iron, carotene, vitamin C पाया जाता है और हम सभी के शरीर में अंदरूनी शक्ति प्रदान करने में काफ़ी भूमिका निभाता है। तो इतनी सी मात्रा में इस doodh में आपको Mahua ऐड कर लेनी है। अब इसके बाद जो चीज़ आपको लेनी है वो है kishmish. दोस्तों, kishmish के बारे में आपको क्या बताना है, इसे बच्चे से लेकर बूढ़े जवान हम सभी लोग जानते ही हैं, पहचानते हैं और डेली यूज भी करते हैं और हम सभी के घरों में खीर बनाने में या अन्य कार्यों में यूज होता है और सेहत के लिहाजा से kishmish खाना काफ़ी लाभदायक भी होता है। तो आपको इतनी सी मात्रा में इस कप भरी doodh में kishmish ऐड कर लेनी है। अब इन सभी चीज़ों को ऐसे मिक्स कर लेना है जैसा कि आप इस वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं, वैसे आपको भी मिक्स कर लेना है। अब इन चीज़ों को ऐसे मात्र 15 मिनट छोड़ देना है ताकि Mahua और kishmish अच्छी तरह से doodh में भीग कर फूल जाए। जब यह 15 से 20 मिनट Mahua और kishmish ऐसे फूल कर तैयार हो जाए तो आपको क्या करना है, इस कप भरी doodh को धीरे धीरे पी जाना है। दोस्तों, अगर आप इस नुस्खे का सेवन मात्र 15 दिनों तक सुबह शाम लगातार करते हैं तो आपका दुबला पतला शरीर बिल्कुल पहलवान जैसा स्ट्रांग, हट्ठा कट्ठा, मजबूत, वज्र जैसा दिखने लगेगा। तो दोस्तों, यह जानकारी आप सभी को कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों मित्रों में शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस जानकारी का भरपूर लाभ मिल सके। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।